असलाम अलेकूम मेरा नाम तौसीफ है नीजिलेंड में मुकीम हूँ और क्रिकेट से तालुक है परसु मेरी वीडियो एक थी जो नीजिलेंड क्रिकेट टीम ने टूर कैंसल किया पाकिसान का उसके उपर ती काफी दोस्तों ने बड़ी नाराजगी का इजार किया और काफी वीडियोों ने खालुक है तो मैसा टीम की सिलस्ते की शूंद के वीडियों बना लूँ आज के किरते हैं कुछ अछी को चीजे प्यासे का पेली क्याईं और थोड़ा सा खुलकर बयान कर लों मेरा बाक्राउंड डात्ति है कि मैं तो आई पाकिसान से स्क नियुआब गइन के साथ खेलिए और फिर न्यूजरन क्रिकेट के लिए एक आदम टूर में पाकिसान के लिए लेजन आफिरसर भी रहा हूं तो थोड़ा सा मैं अंदर से थोड़ा सा करीब से देखा है सब कुछ न्यूजरन को भी जानता हूं परसनली तो इस तरही को मैं अगर अगर अपने तो देखा हूं जो पाकिस्तानी पाकिसान में पला बढ़ा हूं इसलामबाद में इसलामबाद से थोड़ से गरगर भी खेली और न्यूजरन रहा हूं तो यहां की लोगों को भी जानता हूं वहां के लोगों को भी जानता हूं ठीक है तो सिस्टम से थोड़ा सा वाकिफ ह कर रहे थे और अभी तक क्योंकि वहां पर कोई हकोमत नहीं हुई है अभी ताजिकस्तान में हमारे सरवरार मिलान खान साब भी गई हुए थे कुछ कर रहे हैं और बाकी सब कुछ भी कुशिश कर रहे हैं कि अर्वनिस्तान में अमन हो और एक हकोमत बन जाए तो इस सारे प्रोसेस में न्यूजिलम की टीम पाकिस्तान टूर कर रहे हैं और क्योंकि टूर पहले से डिसाइड़ी था कि लंबा होना है तीन OTIs हैं पांच T20s हैं तकरीबन 14-25 दिन उन्होंने रहना है उदर तो अब मसर ही है कि मैं अपने साफसेकर देखता हूं क्योंकि यह और उनको स्कूरी क्लेंस मिल गई लेकिन पाकिसान को थोड़ा सा सेंसिबल रहना चाहिए था इस सिच्वेशन में क्योंकि हमारे जो रीजन की अभी सुड़ते तो इस सारी चीजों को सामने रखते हुए मेरे खाल इतना लंबा टूर शायद नहीं कराना चाहिए था अब क्योंकि टूर पहले डिसाइड हो गया था यह ज़रूर कर सकते थे कि कुछ भाना लगा देते कोबिट का कह देते कुछ भी कह देते अट लीस्ट जो रवल और उननिस को गए तो आट दिन तो अभी भी कुझा रहे हैं मैच कोई निखेला तो एक तो यह रीजन है कि टूर बहुत लंबा था और हमारी जो रीजन है ना उसकी डे टुडे सिचुएशन डिफरेंट वैरी करती है तो सिक्योर्टी अलर्ट जो भी आप समझ लें अच् अब जिसना अलेर्ट लेवल अचानक बढ़ गया तो वह फॉर्णर्स को अटेक करने का चांस था ना और फॉर्णर्स कहां ठहरे में जाता जो आर्मी वाले है वो सारे अधर ठहरे में तो निज़र्ण क्रिकेट की टीम कोई फॉज तो है नहीं तो आर्मी वालों के लिए जो ठीक है लेकिन इनके लिए क्यों उनके साथ ठहराया I don't know ठीक है में खेल इसलामबाद में और अप्शन नहीं थी लेकिन अब आप यह देख लें क्या जिन लोगों पर अटैक का बहुत हाई चांस है वो लोग उदर ही ठहरे हैं और यह लोग भी उदर ही ठहरे हैं तो यूप सब्सक्राइब कर लएते तो बेतर था रहा है करा यह और करा लेते करा लेते करा है लेकिन यहां कराना जो को इस सुच्विशन में में मेरा ख्याल है और यह मेरी लिए तो हो नहीं मैं अपनी experience से बता रहा हूं या मैं रहा हूं दोनों मुलकों में उसे साब से बता रहा है तो वो मेरा ख्याल है कि शाहिद avoid किया जा सकता था ना अगर या तो one day series को scrap कर देते या फिर कई और मुफ कर देते लेकिन मैं परस नहीं कहता हूं कि टूर को बारा बारा दिन से लंबा नहीं होना चाहिए था तो उससे ही होता कि दो तिन तिन की पांच ट्वेंटी कराए और उनको भेज दिया ठीक है तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा पाकिस्तान की तरफ से अरह है और निजर जी ताब का भी इंटर्वियू है और काफी लोग फोड डाल रहे हैं काफी लोग को तमीजी से भी कह रहे हैं कि यार इन्होंने जान बूच के किया और हमें बता हैं क्या सिट्रेट है तो आप शेख रजी साब माशाला काफी एक्सपीरियंस प्लिटिक्शन है और उनको प आपको डिटेल्स नहीं देंगे और वह कह रहे हैं कि यह पाकिस्तान के खिलाफ साज़श होई है तो यार हम तक्रीमर मैंने कोई मैं 40 साल का हो गया यह तो पाकिस्तान के खाफ साज़श है नहीं खदम होती ना ठीक है कुछ होती भी होगी लेकिन आ कुछ खुदा का तो उसके बावजूद वो मतलब उनन तो अपनी तरफ से एफर्ट की ना ने पाकिस्तान को नीचे लाने के लिए साज़श है पुलिटिकल हो सकता है लेकिन मेरा नहीं ख्याल किया न्यूजरेंड को इतने मतलब सेनिकल होंगे ग्यारों इस तरह की हरकत करेंगे अचा अब अब ओवरॉल जार है कि इससे पाकिसान को काफी इंपक्त होगा और यह सीरीज इतना मसला नहीं था क्योंकि दस साल से हाड़ वर्क कर रहे हैं क्रिकट वापिस लाने में तो पाकिस्तान पीसीवी ने बड़ा अच्छा किया जो सिस्टम साल अलगा अब मसला यह है कि आगे इंग्लें ने आना अगले महीने और इतफाक से उनके भी रावल पिंडी में मैचे जाएं लेकिन इंग्लें का यह है कि दो दिन में दो मैचेश खेलने हैं बस तो होसते चार दिन के लिए और पांच फे दिन चौथे दिन ही वापिस तले जाएं उनका टूर बहुत शॉट है ना इसे पहले बात कर था कि नियुज जरल का टूरच उस होता तो शयद चल जाता ना तो उनकी के टूरिश ओ है तो ओफुल ही कि यह 올 जाए टेंग्लिंड को मसला नहीं हो नच्छीन ना नोया झासर आν तो फिर निचन कोई चांस अश्रली आएगा और फिर वही स्टार फर्म रखेगा और टीम्स को इंकरिज करेगा पाकिस्तान बुलाने में लेकिन लोजिस्टिक्स जो है ना उनकी पाकिस्तान को देखना चाहिए कि हमाले पॉलिटिकल हालात क्या है और इस रीजन की पॉलिटिकल हालात क्या है उस हिसाब से जो सारा गेम है उस हिसाब से प्ली तो आ गए हैं लेकिन अभी हकूमत वह फॉर्म कर रहे हैं ठीक है अन्सेरिनिल्टी है फिर उन्होंने ड्रॉन स्ट्राइक में बच्चे मार दिये जिसका उन्होंने उसी दिन वीडियो कर दी किया हमने गलती से मार दी उन्होंने अपनी अपालोजी कर ली और साथ ही सीक्यू अब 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 आप देखे न न्यूजिलन ने फोज थोड़ी बेजी थे जड़ी तो मेरा ख्याल जाती है कि क्रिकट बोर्ट की पास न्यूजिलंड की बोर्ट की पास अप्शिट नहीं थी उन्हें वापेस बुलाना था क्योंकि गौर्वर्मेंट से अब्र से मेरा ख्याल है कि security alert बढ़ने की वज़ा से हुआ है तो पाकिसान का नुकसान हुआ है और बड़ा गलत हुआ है और परसनली मैं बहुत disappointed हूँ लेकिन अगर आप ब्रॉडर पिक्चर को देखें तो मेरा ख्याल है कुछ